नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? भगवान से कैसे मांगें कि भगवान आपकी मांगी हुई चीज़ आपको दे ही दें। तो मांगने का ऐसा मांगने जैसा कोई नियम नहीं है। आपको भगवान से कुछ भी मांगने की ज़रूरत ट्रस्ट में नहीं है। लेकिन मांगने का एक ऐसा तरीका है जो बिना मांगे भी आपको दे दिया जाता है। भगवान कहीं और नहीं है, भगवान हमारे अंदर ही है। वो हमारे अंदर ही विराजमान है, हमारे अंदर ही रहते हैं। हम किस तरह से रिएक्ट करते हैं, हम किस तरह से बात करते हैं, हम किस तरह से अपनी बातों को रखते हैं, हम किस तरह से मांगते हैं, वो ज़्यादा मैटर करता है। तो आप किस तरह से अपनी बातों को रखते हैं और जिस भी तरीके से आप अपनी बातों को रखते हैं, क्या वही आपका तरीका भी है जीने का? क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है, ये आपका जानना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि जिस भी तरह से आप अपनी बातों को रखते हैं। एक तो तरीका ये हो गया कि हे भगवान, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, ये मेरी परेशानी का कारण है, आप मुझे इस परेशानी से आज़ाद करिए, प्लीज़ मुझे इससे आज़ाद करिए। एक तो ये हो गया, ठीक है, नॉर्मली यही एक तरीका है। और इसके बाद जो आपका राइट तरीका है मांगने का कि भगवान, मैं एक खुशनसीब इंसान हूँ, मेरी ज़िंदगी में सब कुछ अच्छा हो रहा है, मेरी लाइफ में सब कुछ बेहतर बेहतर हो रहा है और मुझे पता है कि ये वाली जो स्थिति चल रही है ये भी अब बेहतर होने वाली है। या आपने यहीं पर अपनी प्रॉब्लम रखी है, आपने अपनी बात बताई है, लेकिन बताने के जो दोनों तरीके थे वो अलग हो गए। एक में आप सिर्फ परेशानी परेशानी बोल रहे हैं, तो जिस तरीके से आप बोल रहे हैं ईश्वर उसे वैसे ही सुन रहे हैं और वो बोल रहे हैं कि ठीक है, तुम परेशान हो, ठीक है, तुम दुखी हो, ठीक है, ये मेरी परेशानी है, ठीक है, ओके, ठीक है। लेकिन आप ये बोल रहे हो कि मैं ठीक हूँ, ठीक है, मैं अच्छा हूँ, ठीक है, मेरी लाइफ में सब कुछ अच्छा हो रहा है, ठीक है, ये जो सिचुएशन आई है ये भी बहुत अच्छी होने वाली है, मुझे पता है, ठीक है। एक तो हो गया इस तरीके से बात करना, दूसरा इसी चीज़ से जुड़ी हुई बात है, उसी तरीके से जीना भी, जीने का वो तरीका भी होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि हाँ मैंने भगवान जी के सामने जाकर के बोल दिया कि सब कुछ अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है, अच्छा है, लेकिन कोने में जाकर के मैं रो रही हूँ। ठीक है, आपको खुश रखना आपका ही काम है, क्योंकि आप खुश रहते हैं तो आपके अंदर बैठा हुआ ईश्वर खुश रहता है। अब इसके बाद फिर से हम मांगने की ही बात करते हैं। एक तरीका ये है मांगने का, एक तो ये हो गया कि अपनी परेशानी बताने का ये तरीका हो गया और उस परेशानी का हल मांगने का ये तरीका हो गया, ठीक है। अब जो दूसरा तरीका है कि भगवान जी ये मेरी विश है, मुझे दे दो, भगवान जी प्लीज़ ये मेरी विश है, मुझे दे दो, मुझे ये घर चाहिए, मुझे दे दो, मुझे ये पैसे चाहिए, मुझे दे दो, मुझे ये नौकरी चाहिए, मुझे दे दो, मुझे ये चाहिए, मुझे दे दो, मुझे दे दो, मुझे दे दो, मुझे दे दो, मुझे दे दो। तो भगवान जी बोलते हैं कि ठीक है, तुम दे दो ही करते रहोगे। तो आपको क्या बोलना है कि मुझे पता है कि ये हो रहा है, मुझे पता है कि ये जो विश मेरे माइंड में है ये विश नहीं है, ये मेरे जीवन का हिस्सा है और मैं इसको जीने वाली हूँ। तो भगवान जी क्या बोलते हैं कि ठीक है। कहाँ पे बैठे हैं वो भगवान जी? कहाँ से वो ठीक है आ रहा है? वो कहीं से आ रहा है बाहर से? जहाँ पर भी आप बैठे हैं, पूजा कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं, प्रेयर कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, वो करना चाहिए। हर किसी का अपना-अपना धर्म है और हर किसी का प्रार्थना करने का अपना-अपना तरीका है। लेकिन क्या वहाँ से वो ठीक है आ रहा है? वो जो परमात्मा का सामने बैठा हुआ रिफ्लेक्शन है वो तो आप ही पर है ना, आप ही पढ़ रहे हो ना, तो वो जो ठीक है वो आपके अंदर से निकल रहा है ना। तो जब आप ये बोलते हो कि ठीक है ये चीज़ मेरे माइंड में है, लेकिन ये दे दो क्या होता है? दे दो ही फिर हम मैनिफेस्ट कर रहे हैं ना कि दे दो दे दो, मतलब मांगना मैनिफेस्ट कर रहे हैं देखा जाए तो। लेकिन आपको मांगना तो नहीं है, आपको तो ये बोलना है कि ये चीज़ है यार, ये है। देखो मांगने से पहले वो चीज़ है कि नहीं है, आप खुद बताओ, आप इस बात का खुद ही जवाब दो। आप जिस भी चीज़ को मांग रहे हो वो आपके माइंड में है कि नहीं है? भले वो ऐसे हो कि वो नहीं है आपकी लाइफ में, लेकिन क्या आपके माइंड में वो है? है, राइट? तो उसे ठीक है क्यों नहीं बोलते? उसे ऐसे क्यों नहीं बोलते कि यस ये चीज़ मेरे माइंड में है, मेरी लाइफ में उतर रही है? तब आपके अंदर से वो आवाज़ आती है, वो परमपिता परमेश्वर की एक आवाज़ निकलती है, आपको सामने बैठे हुए ईश्वर की तरफ से एक आवाज़ आती है कि ठीक है, ठीक है, मतलब कि वो चीज़ तुम्हारी है और तुम्हें मिलेगी, बिल्कुल मिलेगी, क्योंकि वो रास्ते में है और वो आ रही है। जब आप इस तरीके से सोचना शुरू करते हो तो आप उसके बाद धीरे-धीरे करके अपनी प्रेयर्स के अंदर भी बदलाव देखते हो और ये देखते हो कि वो आ नहीं रही है, वो आ गई है, वो हो गई है। आपकी प्रेयर किस दिन आ रही है से आ गई है, हो गई है, हो जाएगी, आपको पता भी नहीं चलेगा। इतना आसान तरीका है ईश्वर से अपनी बात रखने का, अपनी परेशानियों को रखने का, अपने आप को रखने का और अपनी बातों को रखने का, कुछ मांगने का। मांगना होता ही नहीं है, सिर्फ बात करनी होती है। मांगने का कोई ऐसा नियम नहीं है कि मुझे दे दो, नहीं, आपने बहुत दिया है, आपका शुक्रिया, आपने मुझे बहुत दिया है, thank you. जो भी आपने दिया है वो हाथ जोड़ करके मैं स्वीकार करती हूँ, मैं स्वीकार करता हूँ। पर इसकी बजाय हम ऐसे करते हैं, सिर्फ ऐसे करते हैं, दे दो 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 दे दो। तो यही मैनिफेस्ट कर रहे हैं ना हम, सिर्फ दे दो दे दो ही मैनिफेस्ट कर रहे हैं। जितना मांगते हो आप सिर्फ मांगना मैनिफेस्ट करते हो। आप नोटिस करना, जब आप जितना मांग रहे हो ना, ऐसी और सिचुएशन, ऐसी और परिस्थितियां, ऐसी और विशेस आप देखते चले जाते हो कि यार मैंने ये भी मांगा मुझे ये भी नहीं मिला, मैंने ये भी मांगा मुझे ये भी नहीं मिला, मैंने तो ये भी मांगा मुझे ये भी नहीं मिला, मैंने तो ये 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 इतना मांगा मुझे तो मिला ही नहीं, लेकिन किसी ने नहीं मांगा उसको सब कुछ मिला। रीज़न ये है कि जब आप नहीं मांगते हो और भरपूरता का अंदर से अनुभव करते हो और जो भी शब्द आप बोल रहे हो वही अपने जीवन का तरीका भी बनाते हो, तो फिर आप इजीली मैनिफेस्ट करते हो।
आपके लिए ईश्वर के मन से आवाज़ आती है कि ठीक है, ये तुम्हारा है, जाओ ले लो। लेकिन वो आपको भी तो बोलना पड़ेगा ना कि वो मेरा है। लेकिन आप तो वो बोलते ही नहीं हो, आप बोलते हो कि दे दो, क्योंकि आप ये अंदर ही अंदर एक आवाज़ चलती है वो मेरा नहीं है, वो चीज़ मेरी नहीं है, वो चीज़ मेरी नहीं है, तो आप बोलते हो कि दे दो। लेकिन जब वो आपके दिमाग में है तो वो है और वो मेरी है, ऐसे बोलोगे तो आप देखोगे कि आप कैसे धीरे-धीरे उसी चीज़ में रमते जा रहे हो और कैसे वो चीज़ आपकी लाइफ में उतर कर के भी आ गई, आ रही है, ऐसे आ गई, हो गई और फिर आपकी थ्री डी में घट गई। आप इजीली बिना मांगे मैनिफेस्ट कर सकते हो। ये एक तरीका है ईश्वर से मांगने का, अपनी परेशानियों को सामने रखने का, और आप देखेंगे कि परेशानी के हल भी निकल जाएंगे और आपने जो कुछ भी मांगा है वो भी आपको मिल जाएगा। पर जो आपने तरीका समझा हुआ है मांगने का, वो तरीका या वो नियम नहीं है। ईश्वर को प्रेस करना, स्वयं को प्रेस करना, उसने जो भी दिया है उसके लिए धन्यवाद करना और अपनी बातों को सही तरीके से रखना, सही मायने में वही मांगना है और सही मायने में अपनी परेशानियों का भी हल वो ही है। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। Love you all, Tata.